चलिए तब आज हम लोग सेट थ्री के लास्ट सेक्शन में चल रहे हैं, सेक्शन डी, जिसमें टोटल तीन क्वेश्चंस होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन में आपको और मिलेगा। और प्रत्येक क्वेश्चन का जो वेटेज होता है वो पाँच मार्क्स का होता है, टोटल फिफ्टीन मार्क्स का वेटेज होता है, ठीक है। सबसे पहला क्वेश्चन है, what is meant by resistance of a conductor. तो रेसिस्टेंस से आप क्या समझते हैं and define its SI unit. SI unit को डिफाइन करना है, सिर्फ लिखना नहीं है, डिफाइन भी करना है, ठीक है। तो रेसिस्टेंस में हम लिख सकते हैं कि the property of a conductor है ना, to resist the flow of charge. हम यहाँ पर लिख रहे हैं the property of conductor to resist, resist मतलब रोकना, जैसे हम लोग चलते हैं तो फ्रिक्शन फोर्स अपोज करता ना, resist the flow of charge through it. तो रेसिस्टेंस का यहाँ पर क्या बोला, what do you mean by resistance? तो the property of conductor to resist the flow of charge through it, इसे हम लोग नाम देंगे resistance. And define its SI unit. तो हम जानते हैं कि आर बराबर क्या होगा सर, ओम्स लॉ से आप जान रहे हैं कि V बराबर क्या होता है सर, I इंटू आर। तो आर बराबर क्या हो जाएगा, V अपॉन आई। तो V हो गया पोटेंशियल डिफरेंस, I हो गया करंट। जब वन वोल्टेज हो और करंट कितना होना चाहिए, वन एम्पियर, तो वो हो जाएगा वन ओम, ठीक है। तो चलिए तो हम लोग बोल सकते हैं if the potential difference across the two end of a conductor is one volt and current through it is one ampere, that is called one ohm, ठीक है। ओके, नेक्स्ट आप यहाँ फार्मूला भी लिख देते, डिफाइन नहीं करने के बदला आप ये भी चीज़ लिख देते वहाँ पर कि वन ओम बराबर one volt by one ampere, आपको फुल में फुल मार्क्स मिल जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है लिस्ट टू फैक्टर। आपको दो फैक्टर बताना जिस पर रेसिस्टेंस जो होते हैं वो डिपेंड करते हैं। आप तो चार फैक्टर पढ़े होंगे, कौन कौन सा? पहला पढ़े होंगे आप लेंथ, दूसरा पढ़े होंगे एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन या थिकनेस, तीसरा पढ़े होंगे नेचर ऑफ मटेरियल एंड चौथा पढ़े होंगे टेम्परेचर। तो चार में से कोई दो ही तो लिखना है। देखिए यहाँ पर list two factors on which resistance, तो दो आपको जो आसान लगे, टेम्परेचर लिख दो, नेचर ऑफ मटेरियल लिख दो, कोई भी दो। नेक्स्ट अगला कहता तो उसमें से कोई दो लिख देना। तो ये अच्छा क्वेश्चन है बाबू। How will the resistance of wire be affected if its length is double radius. देखिए जिस बच्चे को नहीं आ रहा होगा ऊपर वाला, देखिए यहाँ खुद क्वेश्चन में आंसर लिखा हुआ है, दिमाग तो लगा ले कि दो फैक्टर लिखना है जिस पर रेसिस्टेंस डिपेंड कर रहा है, लेंथ और रेडियस। देख रहे हैं दो फैक्टर तो खुद नीचे लिखा हुआ है, यहाँ से नंबर उठा ले। चलो अब इस पर देख लेते हैं, how will the resistance of wire be affected, कैसे वेरी करेगा जब लेंथ को हम डबल करते हैं। तो आप तो जानते होंगे कि R is directly proportional to L, जब लेंथ दुगुना होगा तो रेसिस्टेंस भी क्या हो जाएगा सर, दुगुना हो जाएगा, ठीक है। And radius is also double, तो रेडियस को भी दुगुना कर रहा है, ठीक है सर। तो इस, इस कंडीशन में यदि हमको निकालना होगा, फाइंड आउट करना होगा, तो जब रेडियस, तो ये जब दुगुना होगा तो रेसिस्टेंस भी ट्वाइस हो जाएगा, लेंथ डबल तो रेसिस्टेंस डबल। और जब कहता है रेडियस is double, ध्यान दीजिएगा जब रेडियस को डबल करेंगे तो रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा, ठीक है, तो रेसिस्टेंस रिड्यूस्ड होकर हाफ हो जाएंगे, ठीक है सर। कैसे सर, अब समझिए बात को। हम लोग जानते हैं formula R equal to rho L by A, ठीक है। तो इस कंडीशन में रो रेसिस्टिविटी को रिप्रेजेंट करता है, सही है। हम लिख सकते हैं यहाँ पर इस फार्मूला को R equal to one upon L upon यहाँ पर रो, और एरिया की जगह पर तो हम पाई आर स्क्वायर लिख सकते हैं, जो सर्किल का एरिया होता है, ठीक है। तो अब इस कंडीशन में क्या होगा सर कि आर बराबर हो जाएगा rho into two L, length तो दुगना हो गया, तो area pi two R square, क्या कि रेडियस भी डबल किया जा रहा है, समझ रहे हैं बात को। इस हिसाब से जो हमारा सॉल्यूशन होने के बाद आएगा, सो हम कॉपी पर बता दें आपको, ये हो जाएगा sir R dash equal to rho into two L upon pi two R square. तो R dash equal to rho into L pi two R square. अब बताइए, तो यहाँ पर इस कंडीशन में आपका ये two by four equal to क्या हो जाएगा, आर बाय, है ना, आर बाई टू, ये कट जाएगा ना वन बाई टू, तो आर बाई टू, तो रेसिस्टेंस क्या हो जाएगा सर, हाफ हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, ये लिखा हुआ गिव the justification, तो यही चीज़ आपको लिख देना होगा। नेक्स्ट कहता है और वाला, in an electric circuit three bulbs of hundred watt, तीन बल्ब्स हंड्रेड वाट के हैं, and each are connected in series sources, पहले सीरीज में जोड़ा जा रहा है, and in another circuit set वही सेम चीज़ को पैरेलल में जोड़ा जा रहा है। एक बार सीरीज में जोड़ा जा रहा, ध्यान रखिएगा, दूसरा पैरेलल कंडीशन में। Will the bulb in the two circuit glow with the same brightness, justify your answer. तो पहले तो आंसर लिख देना है नो, क्यों नहीं, अब उसको समझिए। इन सीरीज कॉम्बिनेशन आप जानते हैं ओवरऑल रेसिस्टेंस क्या होता है सर, इंक्रीज कर जाता है, because series में R one plus R two plus R three ऐसे करके जोड़ते थे टोटल रेसिस्टेंस क्या होता है, बढ़ जाता है, और पैरेलल में टोटल रेसिस्टेंस क्या हो जाता है, कम हो जाता है। और पोटेंशियल डिफरेंस जो होते हैं सीरीज में, आपको मालूम होगा कि सीरीज में पोटेंशियल डिफरेंस बट जाते हैं, वोल्टेज जो होता है बट जाता है, डिफरेंट होता है, तो इसलिए सभी सेम ब्राइटनेस से नहीं चल सकते हैं, पहला बात। दूसरा, यहाँ पर लिखा है now let one bulb, ये तो समझ गए बात को, ओके। अब कहता है now let one bulb in the both of the circuit get fuse. मान लिया जाए सीरीज में भी आपका एक बल्ब फ्यूज हो गया, पैरेलल में भी एक बल्ब फ्यूज हो गया, तो will the rest of the bulb continue to glow in each circuit. तो यहाँ पर भी आंसर मिल जाएगा क्या, तो ध्यान रखिएगा इस बात को। तो यहाँ पर बोला कि दोनों में एक एक बल्ब फ्यूज हो जा रहा था, none of the bulb will grow in the series, series में तो एक भी बल्ब नहीं जलेंगे, नन ऑफ द बल्ब, एक भी बल्ब नहीं जलेंगे, ये ध्यान रखिएगा। बट इन पैरेलल केसेस यदि एक बल्ब फ्यूज भी हो जाता तो रेस्ट दो जलते रह जाएँगे, ठीक है सर। जैसे मान लिया जाए कि सीरीज कॉम्बिनेशन, ये भी बल्ब है, ये भी बल्ब है, ये भी बल्ब है, यदि ये यहाँ से कट गया, ये फ्यूज हो गया, तो आगे तो करंट जा ही नहीं पाएगा, तो एक भी बल्ब सीरीज में नहीं जलेगा। बट पैरेलल कॉम्बिनेशन में क्या होते हैं सर कि इस, <clears throat> जैसे यहाँ से अब समझिए बात को, एक ये हम इसको कॉपी पर समझाते हैं या कॉपी यहीं पर समझा देते हैं। एक बल्ब, एक ये बल्ब हो गया, दूसरा बल्ब ये हो गया, तीसरा बल्ब ये हो गया। मान लिया जाए ये बल्ब खराब भी हो गया तो ऊपर तो करंट जाएगा ही, करंट इधर भी जा रहा इधर भी जा रहा, तो ये दोनों बल्ब जलेंगे, बट ये वाला बल्ब नहीं जलेगा। तो पैरेलल में यदि एक बल्ब खराब हो गया तो रेस्ट दोनों जलते रहेंगे, ठीक है sir. Next, name the two types of pollination and differentiate between them. तो दो टाइप के पॉलिनेशन आपको लिखना है, सेल्फ और क्रॉस, सिर्फ नाम लिख देना, सेल्फ एंड क्रॉस आपको उस पर मिल जाएँगे एक मार्क्स, उसको डिफरेंशिएट करना है। तो सेल्फ पॉलिनेशन में क्या होता है, transfer of pollen grain from anther to stigma within the same flower, but इसमें प्लांट क्या होता है, इसमें लिखिएगा प्लांट सेम, एक में प्लांट, प्लांट डिफरेंट, तो आपको एक नंबर उस पर मिल जाएगा। Explain the post fertilization changes that occurs in the ovary. तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन ओवरी किसमें कन्वर्ट हो जाता है, फ्रूट में, ठीक है, और ओव्यूल किसमें कन्वर्ट हो जाता है, सीड में। तो लिख दीजिएगा after fertilization the ovary get converted into the fruits, ठीक है, और वहाँ पर जायगोट लगातार डिवाइड करते जाते हैं, जिससे ओवरी जो होता है वो फ्रूट बन जाता है और ओव्यूल जो होता है वो सीड बन जाते हैं, ठीक है। ये दोनों पॉइंट लिख देना आपको। आगे लिखा है यहाँ पर given below the diagram germinating seeds and label the parts. आपको ये देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ए वाला पार्ट, बी वाला पार्ट, ये आपको अक्सर एग्जाम में मिलेंगे। तो सी देखिए, कवरिंग को क्या बोलते हैं सर हम लोग, इसको कॉटिलेडन, तो सर क्या बोल देंगे, कॉटिलेडन नाम दे देंगे। जो नीचे पार्ट जा रहा है रूट बनाएगा फ्यूचर में, सही बात है, तो बी वाला पार्ट क्या हो जाएगा, रेडिकल्स, वेरी गुड, क्या हो जाएगा, रेडिकल, जो फ्यूचर में रूट बनाएँगे। और ए वाला पार्ट फ्यूचर में सूट बनाएँगे, तो इसे हम लोग किस नाम से जानेंगे, प्लीम्यूल नाम से जानेंगे, ठीक है। चलिए यहाँ पर लिखा हुआ है कि स्टोर फूड, फूड को स्टोर करते हैं कौन, तो cotyledon. Give rise to future root कौन बनाएँगे, तो रेडिकल। फ्यूचर में सूट को कौन बनाएँगे, प्लीम्यूल। नेक्स्ट।
अब एक केमिस्ट्री से क्या कि इसमें तीन क्वेश्चन होते हैं, तीनों से एक, एक फिजिक्स, एक केमिस्ट्री, एक बायो। तो बायो हो गया, अब केमिस्ट्री कहता है ये अच्छा क्वेश्चन है। Compound A with molecular formula this, अब ये मॉलिकुलर फार्मूला दिया है, बताइए तो दो ऑक्सीजन है, जाहिर सी बात है कौन सा फंक्शनल ग्रुप हो जाएगा सर। अब आगे देखें क्या पूछ रहा है, रिएक्ट विथ अ बेस है ना, to give a salt and water. तो यहाँ पर क्या करना होगा, यहाँ पर पूरा रिएक्शन देना पड़ेगा। Identify A, state its nature and name the functional group है ना, it possess and write the chemical equation for the reaction involve. अब अच्छे से समझिए, यहाँ पर क्या है सर कि <clears throat> इससे आप कौन सा फंक्शन ग्रुप बना सकते हैं, तो दो कार्बन है तो दो कार्बन होगा और एक ऑक्सीजन देखिए यहाँ पर दो है, तो दो ऑक्सीजन जब यहाँ पर लिखा हुआ है तो इस कंडीशन में ध्यान रखिएगा कि यह एक ही फंक्शनल ग्रुप हो सकता है, उसका नाम होता है एसिड। इसमें टोटल कितने हाइड्रोजन लग जाएंगे सर, तीन लग जाएंगे सर, दो कार्बन हो गए। तो इसको हम शॉर्ट में लिखेंगे C H three C double O H, ये एसिटिक एसिड हो गया ए हमारा, ठीक है, ये इथेनोइक एसिड लिख दीजिए इसको। अब नेचर पूछा है, ध्यान दीजिए, स्टेट इट्स नेचर, यहाँ तक पहले आइडेंटिफाई किया हमने ए को, ए क्या हो गया हमारा इथेनोइक एसिड। फिर कहता है स्टेट इट्स नेचर, तो यह एसिडिक हो जाएंगे, नेचर में क्या लिख दीजिएगा एसिडिक, एसिडिक लिख देना। Functional group and name the functional group, functional group में हो जाएगा C double O H carboxylic acid, ठीक है, okay. And write the chemical equation for the reaction involve, आपको केमिकल इक्वेशन लिखना है तो उसको हम ऊपर लिख देते हैं C H three C double O H acetic acid plus N A O H, sodium hydroxide से जब रिएक्ट करेगा तो C H three C double O N A बन जाएंगे, ठीक है, और साथ ही साथ प्लस हो जाएगा एच टू ओ, ठीक है सर। ऊपर का रिएक्शन भी कंप्लीट हो गया। आगे चलें, कहता है यहाँ पर सेकंड पार्ट में when the above stated compound A, मतलब ऊपर जो ए आपने माना इथेनोइक एसिड को, react with another compound B जिसका मॉलिक्यूलर फार्मूला ये है, in the presence of an acid, और वो एसिड कौन सा होता है, सल्फ्यूरिक एसिड, एक स्वीट स्मेलिंग सब्सटेंस बनेगा सी, मतलब है ये क्या है, ईस्टर बन रहा है। जब इथेनॉल को इथेनोइक एसिड से आप रिएक्ट करवाइएगा तो स्वीट स्मेलिंग सब्सटेंस ईस्टर बनेगा। तो यहाँ पर क्या कर देना होगा सर, तो यहाँ पर हमारा कहता है बी और सी क्या होगा सर, तो पहले तो हम रिएक्शन ही लिख देते ताकि आपको दिक्कत नहीं हो पाए। तो रिएक्शन में हो जाएगा आपका C H three C double O H, ये हो गया ethanoic acid plus ethanol C two H five O H, ठीक है, इससे इथेनॉल ही बन सकता है, आपका एक ऑक्सीजन है, ओके। एंड ये बन जाएगा C H three C double O C two H five plus ये हो जाएगा वाटर। तो हमारे पास क्या रहा, बी क्या हो गया, तो ए तो हमारा इथेनोइक एसिड हो गया, बी हो गया हमारा इथेनॉल, सी हो गया हमारा ईस्टर, ठीक है, ये सी हो गया। तो हमको आइडेंटिफाई करना था बी और सी तो हो ही गया। State the role of acid, इसमें जो एसिड यूज़ करते हैं सल्फ्यूरिक एसिड, जिसका नाम होता है H two S O four concentrated use करते हैं, ये कैटलिस्ट का काम करते हैं, ठीक है। इसका काम क्या होगा, कैटलिस्ट का काम है। Write the chemical equation for the reaction, तो इक्वेशन तो हम लिख ही दिया आपको। नेक्स्ट Name the compound formed when the ethanol is heated. जब इथेनॉल को हम हीट करते हैं इतना डिग्री पर तो क्या बनता है सर? तो इसमें इथीन बनता है। आपको मालूम होगा कि जब इथेनॉल को हीट करते हैं तो वो कंपाउंड कौन सा तैयार करेगा, ethene, C two H four बनता है, सी डबल बॉन्ड सी वाला, याद होगा आपको। इधर hydrogen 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 hydrogen, okay. और यहाँ पर H two S O four का जो है सल्फ्यूरिक एसिड का क्या रोल होता है इस रिएक्शन में, तो ये एक डिहाइड्रेटिंग, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होते हैं, और उसी का एक आपको इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर भी बना देना होगा ये इथीन का। इथीन का डॉट स्ट्रक्चर कैसे बनेगा सर, तो सी जहाँ डबल बॉन्ड है तो चार डॉट कार्बन, फिर दो डॉट हाइड्रोजन, दो डॉट हाइड्रोजन, इधर भी दो डॉट हाइड्रोजन, इधर दो डॉट हाइड्रोजन, हो गया डॉट स्ट्रक्चर। क्लियर यहाँ तक। नेक्स्ट कहता है व्हाट इज हाइड्रोजिनेशन, बहुत ही वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस साल के लिए 2024 के लिए। व्हाट इज हाइड्रोजिनेशन, तो the process of conversion of unsaturated hydrocarbon को सैचुरेटेड में जो कन्वर्ट करते हैं इसी को बोलते हैं हाइड्रोजिनेशन, और वो भी निकल या प्लेडियम कैटलिस्ट के प्रेजेंस में। एक्सप्लेन है ना it with the help of chemical equation, तो केमिकल इक्वेशन एक बना दीजिएगा। लीजिए सी डबल बॉन्ड सी, इधर में आप कोई भी अल्काइल ग्रुप लगा दीजिएगा, आर से अल्काइल ग्रुप को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। ये निकेल या प्लेडियम कैटलिस्ट के प्रेजेंस में ये सैचुरेटेड में कन्वर्ट हो जाएगा, ये अल्काइल ग्रुप ही लगा दीजिए, ठीक है। आप इसका यूज कहाँ पर करते हैं सर, तो वेजिटेबल ऑयल से वेजिटेबल घी बनाया जाता है, ठीक है। तो याद रखिएगा इस बात को, it is used, uh, in making, uh, <clears throat> आप पढ़े होंगे केमिस्ट्री में कि वेजिटेबल ऑयल से, uh, वेजिटेबल घी को तैयार किया जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ तक हो गया कंप्लीट। अब सेक्शन ई तो सेम ही है हर एक सेट में। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग केमिस्ट्री में बात करेंगे कार्बन चैप्टर के ऊपर में। ओके, गुड लक। सेट यहाँ पर कंप्लीट, और सेक्शन ई तीनों सेट में सेम क्वेश्चंस होते हैं, तो फर्स्ट सेट का वीडियो आप वॉच कर सकते हैं, उसमें मिल जाएगा इसका सारा आंसर। Okay, good luck.